सबसे पहले सभी बच्चों को सुभ दिपावली तो बच्चों आज की क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं आपको पता है यह हमारा चैप्टर रहेगा बच्चों कौन सा है नाम बता होगे हमारी और जिसका नाम रहेगा सम बेसिक प्रिंसिबल इसके बच्चों आज की क्लास में हम लोग ncrt को डिसकेस करेंगे वन बाइवन जितने ज्यादा होगे उतने ज्यादा कोशन करेंगे वह सब आपके इंट्रेस्ट के पर डिपेंड करता है तो देखिएगा पहला क्वेशन क्या बच्चों मैं इसको रफ कर देता हूं और को द इतने आपको यहाँ पर कैमिकल्स दिख रही है इनके अंदर जो भी कार्बन है हमें इनकी हाइवर डाइजेशन स्टेट डिसकेस करनी है सबको पता है है सबको पता है बहुत बढ़ी याद देखिए पहला क्वेशन दिया है कुछ ऐसे करके एक बार पताईएगा स्क्रीन क्वेशन देखिए इस पर रहेगा इस मोलिकुल को थोड़ा एकस्पेंड करेंगे यह पहला कार्बन इधर हाइड्रोजन लगा है यह डबल बॉन और साथ में क्यों हो गया डबल बॉन इस क्लियर मैंने इस कार्बन को पोजिशन दे दी वन और इस कार्बन को बोला कौन सा कार्बन यह तो सिंपल से ट्रिक डिसक्स करेंगे बच्छों देखो अगर कार्बन ने चारों बॉंड सिंगल बनाए है तो हाइब कार्बन बच्छों तीनों ही ट्रिपल बॉंड बना ले और एक बनाए क्या सिंगल बॉंड तो इस कार्बन की हाइब डाइजिशन क्या हो जाएगी बताओ क्या यह बात समझा दी सबको इस ट्रियर और नॉट तो देखो अब हमारे इस मोलीकुल में देखेंगे इस कार्बन सिंपल सी बात आगए अगर आपका कर बन के सामने बन गी यह इस की बी हाइब डाहेगी एस्पी हो जाएगी क्या अगर किसी कारबन ने दोफ करएब्डерм के पास ड्रे सिंपाओ है कोई बात नीए थी सिंगा बॉण है कीसे हैं क्या थो फ्र फक्री के पास एक ऑप हमारे पास सब्सक्राइब तो हाइब अगर कार्बन के पास चारों क्या हो गए सिग्मा बॉन तो हो जाएगी बच्चो कितनी सब्सक्राइब करेंगे कुछ ऐसा था कार्बन हाइड्रोजन एक हाइड्रोजन यहां और यहां फिर क्या था बच्चो डावल बॉन्ड कार्बन और डावल बॉन्ड ऑक्षिन तो पताईएगा इस कार्बन के हैविड़ाइजिश्ट जाओगी हो हिए ए एए्सपी टू क्या होगी बच्चो कितनी होगी कैसे पतला यगा हमने देखा एक सिगमा पॉन यह रहा एक सिगमा और यह रहा तो उपर वाले दोनों पई बना देंगे तो 2 स्टेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेट चार है तो क्या होगी जिसके पास चार सिग्मा बोन है तो हाइब डाइजिशन क्या होगी बच्छो SP3 लो भाई इतना क्लियर कर लोगे चले कर दू रफ इसको सब को चलो हो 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 इसको फिर से जूम करना पड़ेगा अगला एक्जामपल देखें बच्छो इसका अगला एक्जामपल आपके सामने है CH3 सिंगल बांड दिया बच्छो CH double bond CH2 बताओगे बच्छो फड़ावर बताओगे क्या रहेगा इसको पोजिशन देते हैं carbon 1 यह हमारा carbon 2 और यह carbon 3 फड़ावर बताओगे अपनी कोपी पर सोल्व करेंगे चलो कर रचित सिंपल सा देखोगे जहां hydrogen बच्छो एक बात यहां दखना hydrogen हमेशा ही कौन सा बोड़ बनाता है बच्छो sigma bond कौन सा बोड़ बनाएगा बही क्यों बनाता है क्योंकि hydrogen spherical होता है कैसा होता है इसका इतम spherical होता है तो देखो पहले carbon ने दो सिगमा और एक तीस रहे सिगमा तो इसके पास तीन सिगमा तीन सिगमा वाले क्या है बड़ाइशन होगी sp2 क्या होगी इसके पास भी तीन है तो इसकी भी क्या होगी और इसने कितने सिगमा बनाए चार तो चार वाले की हाईविटेशन क्या हो जाएगी इसकी क्या होगी sp2 और इसकी वैस्पी क्यों लिख्खा भई यह लिखेंगे sp3 बताओ इतना समझाया नेक्स एक्जामपल लेखेंगे एक regulation cure c marrying double bounded oxygen इधर c s3 लग गया और इधर भी क्या लग गया c s3 तो बताओ इसको माना मैंने carbon 1 इसको बोलेंगे carbon 2 और इसको बोलेंगे carbon त्थी तो बताओ क्या होगी hybridization इस carbon को notice करोिक बाद कार्बन ने तीनों सिग्मा बना रखे हैं तीनों सिग्मा है तो तीन और चोथा सिग्मा कार्बन कार्बन के साथ तो हाइवडाइजिशन क्यों होगी SP3 क्या होगी इस कार्वन को ध्यान से देखो एक सिग्मा, दो सिग्मा और तीसरा ये बच्चों याद रखना अगर डबल बॉंड है डबल बॉंड में पहला बॉंड सिग्मा दूसरा क्या होगा पाई अगर ट्रिपल बॉंड है कि नहीं दो एटम के बिच में पहला सिग्मा उपर के दोनों ही क्या बन जाएंगे पाई तो इस कार्वन को नोटिस करो एक, दो, तीन, तो तीन सिग्मा है तीन सिग्मा के लिए क्या बोलेंगे SP2, यहाँ पर चार सिग्मा है तो क्या होगी, SP3 बता हो भई, इतना समझा रहा है नेक्स कोश्चन की तरफ चलते हैं यह देखिये गैदर यहाँ पर देखिएगा CH2, यह डबल बॉंड है फिर कार्वन, फिर एक हाईडोजन लगा है, मैं एक्सपैंड करके फोर्म लिख रहा हूँ ताकि आपको और क्लियर हो यह कार्वन और ट्रिपल बॉंड है यहाँ नाइट्रोजन का यह नाइट्राइल बन जाता है क्या बन जाता है, अलकाइल, नाइट्राइल यहाँ पर कार्वन ने कितने सिग्मा बनाए गफर्वन के साथ बहुत बढ़ जाता है, और यहाँ पर बताईएगा खाली दो सिग्मा है कितने तो बोलेंगे क्या एस पी, बताओ पहला क्वशन क्लियर है किनी है ग relacion模स में लाश्ट एक्जाम्पल का नाम है C6H6 ठोड़ा ध्यान से बचना बच्चो एक मोलीकुल बड़ा जबर्दस्त है इसको देखो हमारे पास एक्जाम्पल है C6H6 एक्च्वल में होता कोन है यह बेंजीन है बच्चो कोन है आप इसको ऐसे भी ड्रोग कर सकते हो आप लोग इसक कि अच्वहँ करने हो तो आपको कैसे ड्रोकर नाय कर दो हम कार निये यीडम्पल इलला कार भन ये दो तीम्ठाल टाइब 130s चलिए क्ला नाफ इस सब कॉर्ण के साथ में जोन्षूनि हाओ लाधे कि इसने कारभन आगे यह बताओ यह तो टारेगा चारबॉन वेलेंसी पूरी यह नहीं है तो जितने नोसगे इसका दो इसको एक दो टीन तो कारबन के वेलेंसी पुरी यह तो कारबन क्या बनाएगा तो चोथा वोन कौन सो होगा पाई बॉन पाई बॉन पाई बॉन अब देखो इसको तो तेखो बई क्लियर अब क्या सारे कार्बन की वलेंसी पूरी है सब शार बॉन बनाए बहुत बढ़िया अब मिर को बताओ के कार्बन यहाँ पर सिग्मा वोंड कितने है और पाई बॉन कितने चल्दी काउंट करके बदाओ कि बारा सिग्मा यह पहले पाई देख लेते हैं पाई तो सिंपल की खराब को कितने है तीन है अब सिग्मा देखेंगे वन वन टू त्री फॉर फाइफ सिक्स तो हाइड्रोजन है मैं लिख देता हूं यहाँ कार्बन हाइ के बीच में है उसनों सिग्मा कितने होगे तौटल सिग्मा सिग्मा कितने होगे बारारा इंषि एक हैंक已经 अगें Aww यहाँ पर कार्बन ने कितने सिग्मा बनाए इसरी तडिए इसकी भी hybridization सबकी hybridization क्या होगी ये question रियाद कर लोगे कि benzene के अंदर जितने भी carbon होते हैं सबकी hybridization का नजल आएगी आपको SP2 क्या आएगी SP2 इस इट clear or not और एक point और रियाद कर लोगे जब carbon क्या बनाएगा hybridization होगी बच्चो SP तो उसकी geometry कैसी होगी linear आपको नजल आएगा जब carbon की hybridization क्या होगी SP2 क्या होगी तो बच्चों क्या नजल आएगा अगर carbon की hybridization कितनी है SP3 कितनी है SP3 है तो ये tetra idle geometry बनाएगा बदा आव भई क्या ये point clear है सबको next question की तरफ मूँ करें अच्छा उतारना है चलो भाई मजा रहा है और लो फिर चले चले भाई इसको रफ कर दूँ next question देखिएगा indicate the sigma and pi bond of the following molecule molecule है बच्छों आपके पास और इसमें से आपको क्या select करना है sigma और pi bond आपको चूज़ करना है एक मैं वो देख लेता हूं बले यहां से एक crop का option दा है कहीं crop दिखे रहा है किसी को नहीं दिखे रहा यह रहा इस कुशन को यहां से उठा लेते हैं ना पाए कि लो भाई यह यह यहीं आ गया बेरकुत लगा था यह और जाए गए क्लोन में तो यहीं आ रहा है चलो घर छोटो इसको यहीं डिस्कस कर लेते हैं लो भाई कोशन आपके पास इंडिगेजर सिग्मा एंड पाइब अज इक बात बताओ यह कोशन विजीबल आना सबको तो देखिएगा अच्छे यह कोशन इसमें पहला ही आपको बेंजीन दे दिया यह हम अलड़ी डिस्कस कर चुकी है ठीक है सैकिंड पॉइंट की दरफ चलते हैं सैकिंड दे दिया सी सिक्स एस्ट्वेल करोगे सोल इसको करेंगे सोल देखोगे पहले कितने कारबन हमेशा याद रखना जब भी आपको ऐसे कोई कुश्चन आई या नो मनिकलेशन की बाद करें तो आप लोग पहले सिंपल कारबन डोग करना उसके बाद कारबन कारबन के बीच में क्या लगाओगे सिंगल बॉन वान टू थी फॉर फाइफ अच्छे बाद देखो यहाँ पर उसने पोजिशन आड़न नहीं बताया है तो आप सिंपल क्या करोगे हाइडोजन लगा दोगे कितने हाइडोजन हा भई तो यहां पर होगे पूरे इसके बारा हाइडोजन तो अब मेरे को सिंगमा और पाइबोंड बताओ क्या इसमें कहीं पाइबोंड नज़रा रहा है क्योंने नज़रा है क्योंकि अल्के आठी का अठाब के बेच ऑगता है अल्केन का फोर्मा ज़ोंड लेखे वा बच्छो अल्केन का होगा फॉर्माव seviye मेंisi कि हुए तो यहां कितने आए तो किसका पारट तो एक करवन ऐसा होगा बीच में कहीं से क्या करेंगे डो है यहosos लगा देंगे बताओ क्या यह पॉइंट क्लियर है चलो मैं आपका काम असान करें तो मैं पाई बोर्ड बताओ कितने बनेंगे पताओ वही सिग्मा बोर्ड कितने बनेंगे काउट कर लेते हैं वन कितने होगे वन टू थ्री फॉर यह फाइफ शीक्स सेवन एट नाइन टेन एलेवन च्वेल ठाटिन फॉर्टिन फिफ्टिन शिक्स्टिन और एक सैंटीन आपका कितना वहीं सेंटीन आए सबका पका सबका सेंटीन आया तो देखो वैसे तो कितने हों चीज़े बच्चों बार अठारा होने चाहिए थे मगर एक कारवन के वीच में क्या है डबल बॉन आ गया तो माइनस कर देंगे बारे पांच सत्रह बताओ क्या एक कोशन क्लियर है सबको सबको ने स्ट्वी और मॉलीकूल को एक सब्सक्राइब कर देंगे हैं चीज़े कि यहां पर डावन कारवन के साथ फिर डबल बोन लगाया कार्बन का और हाइड्रोजन का बताओ बच्छो कितने सिग्मा कितने पाई कितने सिग्मा और कितने पाई भई सिग्मा कितने होगे अपने पास पाई मैं बताओंगा सिग्मा बताओगे क्योंकि पाई मुश्किल है यह ना मुश्किल है दो है बताओ होगे सिख्मा वान टू थोर फॉर फाइल शिक्स को सिख्मा कितने होगे बहुत बढ़ी है नेस्ट क्रिशन देखिए गाव फॉर्थ नमबर पर क्या दिया कार्बन के साथ दूसरा यह है यह हाईडोजन एक हाईडोजन इधर हाईडोजन यह नाइट्रोजन दे सी तीन और पांच रखेंगे यहां पांच मोड़ों यह बना सकते मैक्सिनम कितने सिक्मा है पहले पाई काउंट कर लेते हैं पाई दो है हमारे पास सिग्मा बताओ कितने हैं इसको रफ कर दो चलो अभी स्पेस है इधर चलते हैं नेक्स्ट मोलिकूल देखिएगा कुछ ऐसा लिखा होगा एच सी ओ और यह देदिया एन एच साथ में देदिया बच्छों सी एक राइस सी एस थी लो भाई पहले कार्बन करेंगे कार्बन के साथ डबल बॉंड और ऑक् लिखा है रे लोड़ा है फ्राइड्रोजन फिर साथ क्यूर्द कार्बन के साथ कितने हैं अंरे पैप पूरे मोल्हिक्ल में ढूंबने है फ्रौरण में आपको पता लगा कितने पाई सिगं में होगते वान दूख sicher व्या अगला कुश्ण देखेगा राइट बॉंड लाइन फॉर्मॉला फोर इसो प्रोपाइल एल्कोहल बच्चों ये वही आइसोप्रोपाइल एलकोहल है जिसको आई पी अबोला करोना के अंदर जितने भी सेनेटाइजर बने हैं सारे के सारे इसी केमिकल से बने हैं इस इट क्लियर तो देखेगा आइसो प्रोपाइल एलकॉल इससे पहले मैं रफ कर दू सब तो यह तार लिया भी सबने चलो देखते हैं आई पी क्या है और साथ में कोन दिया भाई टू थ्री डाइल मिठाइल दिया है इथाइल दिया सोई इधाइल है मिठाइल बुटेनल और हैट एन फॉर ओन इस इट क्लियर तो देखेगा सबसे पहला यह दिखे रहा नहीं यहां और यह दिया है एलकोहल पता हुए इतना क्लियर बच्चों एक बात याद दिख लो आई सो वर्ड कहां लगाना है नियो वर्ड कहां लगाना है मान के चलो आपके पास कुछ ऐसा मोलीकूल है आगे लंबी चेन है अगे बार समझ चेन उधर से स्टार्ट हो रही है ठीक है यह आपका last carbon है क्या है और यह second last carbon है क्या है अगर second last carbon पर कोई भी functional group आ जाए या substitute आ जाए तो उस molecule के सामने हम word लगाएंगे ISO क्या लगाएंगे क्लियर अगर यही हमारे पर जो second last carbon है ठीक है इसके उपर इसके साथ दो अलकायल गुरूप लगे हो और साथ में क्या लगा हो फंक्शनल गुरूप लगा हो क्या लगा हो और आगे लोंग चेन बन रही हो तो इसको बोलेंगे नियो क्या बोलेंगे बच्चो इस इट क्लियर तो वर्ड क्या लगा है आई-सो क्या लगा बच्चो आई-सो में क्या करेंगे हम लोग देखोगे प्रोपाइल दिया है साथ में तो कितने carbon तीन ठीक है ना यह कॉमन में में आता यह आपका आई-पैक नॉमन केचर के अंडर में नहीं आता अब मैंने बताया है मान के चलो यह पहला कार्बन यह सेकिंड लास्ट और यह लास्ट तो इस पर क्या लगा दूँगा ओच इनकी वलेंसी पूरिक कर दो इधर भी और इधर क्या लगा दोगी एचा लगा दो बता हो समझाया अब हमें दिखाना बोर्ड लाइन फॉर्मा देखो कौन सा फॉर्मा दिखाना है तो सिंपल है पहला carbon यह दो carbon और यह क्या हो गया और यहां क्या लगा दूँगा ओच यह आप्टर क्या बन गया इसो प्रोपाइल अलकोहल क्या बन गया वे इसो प्रोपाइल अलकोहल क्या यह बात समझाया है सबको चलो बहुत बढ़िया नेक्स देखिएगा बच्चों अगला एक्जांपल क्या दिया टू थी डाइमिथाल विटेनल कितने carbon होगे चार कार्बन कितने कार्बन पहले हमें वर्ड रूट के कार्बन डूटने होते हैं बाकी कार्बन को हम बात में इडेंटिफाई करेंगे पहला कार्बन है दो तीन और यह कितने होगे चार अब साथ में ब्यूटे नल नल का मतलब कौन सा फंक्शनल ग्रूप आएगा एल्डी अब इसने पोजिशन नहीं बताई यहां पर आपकी चोईस रहेगी कि यहां वाले कार्णिन बनाओ चाहिए यहां पर डबल बॉंड ऑक्षिजन और साथ में क्या होगा हाइड्रोजन बताओ इतना समझाया तो यह पहला तो यह कौन सा हुआ यह कौन सा हुआ दो और तीन पर क्या लगा है मिठाइल लगा तो यह एक मिठाइल और यह दो मिठाइल यह लाइन खालिए लाइन ही मिठाइल होती है बच्छोग अगर अगर ऐस पोजट इतना यह होता तो जाङिए सब्सक्राइब two three four five six or seven एक एक्स्ट्रा बनगे आपने पास यह लो अब दो तीन चार पांक छे और यह साथ अब भी गाई साथ में कौन सी पोजिशन में बता दिया से इधर से काउंट करेंगे वन तू त्री फोन फोर्थ काउंट यह बनगा इधर से काउंट करेंगे वन तू त्री तो यह बनगा यह हो गया फाइल बता हो गई क्या यह पोइंक पीयर है समझा है सबको नेक्स जोशन की तरफ मूव कर सकते हैं पक्ता क्लियर ना यहां कि विडीयो को जाके शेयर कर दियो ठीख है है हाँ भई अभी यहां चलते हैं मोलीकुल पर बहुत प्यारा सा मोलीकुल है देखिए बच्चो इसका नाम बताओ चलो मिरे को एक बार बना सकते हैं इसका गीव दा आई पेक नेम ऑफ फॉलॉविंग कंपाउड लो भई यह तो बड़ा टफ नाम आगे इसका तो बताओ वही क्या बनाएंगे इसका हमारे पास कितने कार बनाओगे देखिए का पहले मैंने बेंजीन बनाया यह बेंजीन एक दो कितने कार बनाओगे एक दो तीन यह तीन होगे यही होगा भाई बताओ इसका नाम क्या होगा हां कितना होगा या दखना बच्चो अगर हमारे पास इस साथ कोई benzen group होता है अच्छा आपको इसका नाम तो पता ही होगा और इसके साथ मैं क्या लगा दूं इसका नाम को जाएगा टोलीन क्या नाम हो जाएगा यहां तो एक समस्य यह हो गई कि हमारे पास इसके लिए पार्टिकलर को नाम बनेगा यह तो यह क्या बनेगा थी प्रोपाइल एक फीप्रोपाइल बैंजीन यह वन सीनाइल प्लापइन नहीं बनेगा बच्छे वन सीनाइल प्रोपेन कब बनता अगर यहां ओव फंक्ष्णल गुरूप होता है ठीक हम प्राइटी के अकोडिंग तो डबल बोन को प्राइटी देंगे इसको देंगे डबल बोन को तो मेरे अकोडिंग जो नाम बनेगा बच्चो इसका प्रोपाइल बेंजीन तो पोजिशन बताना चाहो तो बना सित कि यहीं है और साथ में इस कारवन पर क्या लग गया एक मिठायल गुरूप लगया इतना समझाया अब देखो कांटिंग कहां से करनी है इस कारवन से बच्चों इस कारवन को छोड़ना नहीं है ठीक है अच्छा इस फंक्ष्णल ग्रूप के नाम क्या है सियानों नहीं है नाइट्राइल बोलेंगे क्या बोलेंगे जब यही सी एन इसके साथ में बड़ा हाइप्रेटी वाला कोई फंक्ष्णल ग्रूप लगा हो तो बच्चे साइनाइड बोलती हम इसको स्यानों वर्ड कांट करेंगे तो यह होगा हमारा वान टू यह थ्री फोर और यह बात में किसको बोलेंगे तो कौन सी पोजिशन पर थाइड बेंगे उसके बाद क्या लगाएंगे हाइफन हाइफन के बाद मिथाइल थ्री मिथाइल कितने कार्बन होगे पैंटेन ठीक है स्पेलिंग गलत होगी कोई बात लोग पैंटेन और वन पर लगा दो नाइट्रा इतना क्लियर अगला कोशन बताईएगा सी पार्ट में देखेगा कुछ ऐसे है यहाँ पर एक लाइन लगाई उसके बाद फिर ऐसे है यहाँ पर एक लाइन लगाई और फिर ऐसे है ठीक है अच्छा नम्बरिंग मैं किस से स्टार्ट करूंगा बच्छे बताओगे इस वा वन टू थी फोर फाइफ एंड देन सीक्स तो कितने कार्बन होगे हमारे पास साबस्ट्रेट कितने हैं इसके अंदर दो पहला सबस्ट्रेंट कहां पर लगा कोमा लगाएंगे साथ कर्बन है एक दो तीन चार पाथ चाह यह चोड़ गया और यह साथ आएगा बहुत बरिय पर टो यह लगया डाई मिठाइल और हमारे पास कितने कार्बन होगे साथ के लिए हैट सिंगल बॉन्डड है तो बदा आँ बच्छो क्या यह पॉइंट क्लियर है शबको क्लियर है चले next question पर next question देखिएगा अच्छे कब इसको उतारना चाहो तो उतार लो परना रफ करत लो भई पाच्वे कुशन की तरफ चलते अच्छा अभी तो डी पाइट भी रखता भई जान इंदिया देखो भई यह होगा इधर क्या लगाया व्रामीन इधर क्या लगाया क्लोरी कहां से स्टार्ट करूंगा मैं काउंटिंग वहां से करूंगा या इस तरफ से क्यों करूंगा तो यह वन टू इधर थ्री फॉर फाइफ शीक्स एंदन सेवन क्या यह बात समझा है इस अब को पक्का अच्छा आपने देखा कि दो सब्स्ट्योंट है एक क्लोरीन और दूसरा कौन है क्लोरीन को क्या बोलते हैं क्लोरो और ग्रॉमिन को क्या बोलेंगे ब्रॉमो इस इट क्लियर प बात ले आएगा तो थ्री नंबर पे क्या लगाएंगे ब्रॉमो उसके बाद क्या होगा है इस फटी पर क्या लगा बच्छो लोरो और उसके बाद कितने कार्वन है साथ कार्वन के लिए हैब सिंगल बॉंड़ है बदाव भी क्या यह पॉइंट क्लियर रहा है नेक्स फी पार्ट की तरफ मूव कर लें देखोंगे वान कुछ ऐसे है यहां लगा डबल पॉंट और यहां क्या लगा दिया क्लोरिन तो बताओंगे कितने कार्बन बनेंगे इसमें अच्छे चीज यहां रहा गया हाइड्रोजन लगेगा बच्छों तो यह बात क्लियर होगी कौन सबको क्लियर है कि तो नाम क्या होगा इसका फ्रक पर क्या लगा यह सेगरों हुआ है है इस सी गौरोजन कितने कार्बन रहाए है तो क्या लिखेंगे प्रॉप सिंगल बॉन नहीं और पर लगा अल्ल याइ थो काम चुल ज़ंगा तो और भी ना लिखे तो इतना क्लियर नेक्स देखिएगा आई पेक नाम बताना ने लास्ट वाले का एफ पॉइंट का यह सी एल लगाया उसके बाद क्या लगा बच्छो सी एज सिंगल बॉंडड है अच्छा सिंगल बॉंडड एक चीज लोट सी एल टू लगे हैं कितने सी एल है बच्छो 2 वह सी एल लगे है तो यह सी एच और इदर क्या लगा लगा सी हैस्टू क्या लगा लगा और साथ में क्या लगा बच्छो ऑफ एच यह अज़ा मॉलिक्यूल करें कांटिंग सार्ट हमागं बताओकी कारबन से करूँग आपका सब्स्टिटिटिट्वेट है और और क्या है फंक्शल रुपाय यह पहला कार्बन ये कौन सा कार्बन हो गया तो नाम क्या होगा नाम देखिएक बच्चों टू कॉमा डाई प्लोरो और पीछे क्या लगाएंगे इधेनल क्या लगेगा भई बताओ क्या येक्षे है हाँ जी अच्छा इते नौल बोल यह तरबर क्यों कर रहो इते नौल बोलें क्योंकि यहां पर फंक्शनल गूर्प कौन सा है एल्कॉहल एल्डी हैड के केसमें अल लगएगा क्या यह बात समझाएं सबको चलो भई पहला पॉइंट फाइट कोशन के तरफ मोवण करते हैं हाँ पहला पॉइंट देखिएगा तू तू डाइल मिठाइल पेंटेन अच्छा आपको क्या गरेवी चौद्धा फोलोंगी रिप्रेजेंट क्रेक्ट आइपक नेम और फॉर्दा कंपाउंड इनमें से कुछ गलत भी कर रखें इनोंने चीक है तो आप बताओगे क्या व पांच यहां भी मिठाइल ग्रूप लग गया और यहां भी मिठाइल ग्रूप लग गया इसके साथ कितने हाइड्रोजन इसके साथ कितने हाइड्रोजन यहां भी दो और यहां पर कितने हों गई क्या यह ठीक है बिलकुल ठीक होगा अगर यह लोंग अच्छेन है तो सीद तू डाई मिथाईल तू ये गलत हो गया तू डाई मिथाईल ते को बच्छो तू डाई मिथाईल पेंटेन को बच्छा बताईगा ये क्यों गलत है क्योंकि बच्छो इसने डाई वर्ड यूज कर दिया क्या वर्ड यूज कर दिया और डाई का मलत दो इसने दो में से एक की पोजिशन तो बता दी दूसरे की तो इसलिए पॉइंट क्या होगा गलत होगा नेक्स चलते हैं बच्छो अच्छा इसने और लगाया है कि इन दोने में कौन ठीक है तुम क्या बोलेंगे पहले वाला ठीक रहेगा बी कोशन देखिए जापी पॉइंट देखेंगे कोशन है 2, 4, 7 ठीक है ट्राइमिठायल आक्टेन से इन दोनों का स्टक्चर बना सकते हो बताओ वहिक्या बनेगा दोनों का स्टक्चर और बताओ इन दोनों में कौन को रेक्ट होगा बताओगे इतना यहाइन के structure डो करता हूं, औक टेन में कितने कारवन होंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक, कितने होगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, इदर क्या लगाया, आठ, दो, चार, साथ, मालो यह second, यह fourth, और यह आपका क्या होगा, 7 ठीक है ना? इदर मिधायल है ना? 1 CS3 यहां लगाया 1 CS3 यहां पर है नक्ष्ट यहां पर लगाया इनकी वेलिंसी पूरी कर जिद्ते है हाइडरोजन 3 एक हाइडरोजन यहां कितनी होंगे 2, इदर भी 2, इदर 1 इदर 2 और इदर कितने होंगे एक आईडोजन होगा इधर तीन ठीक है यह तो एक हिसाब से ठीक है 255 वाला कुझ सा बनेगा मान लो यह बन है यह टू 3, 4, 5, 6, 7 और यह 8 अब नेक्स दिया है 25 अगर मैं इसको यहां से उठा कर यहां लगा दूँ यहां पर तो क्या होगा नम्बरिंग गलत हो जाएगी ठीक है ना देखो नम्बरिंग क्यों गलत होगी यह 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 देखो बच्चो यह वाला 5 वाला क्यों गलत होगा हमें ऐसी चेंज स्लेक्ट करनी है जिसके अंदर मेरे एक तो जादा सब्स्ट्वेंट हो ओपर से क्या हो कि मेरे सब्स्ट्वेंट को छोटा नम्मर मिले अब आपने देखा यह वाला सब्स्ट्वेंट और यह वाला सब्स्ट्वेंट दोरों सेम पोजिशन पर आ रहे हैं इदर से मैं स्टार्ट करूंगा तो यह से कंज से कर्वन पर यहां तो यहां तो यहां तो जब भी एसी कंडिशन बनें तो मैं नेक्सट युआंट की तरफ जाऊंगा अब इदर से मैं चल आँ तो इस सब्स्ट्वेंट को मेरा चोटा नमर मिल रहा है मगर इधर से कितना मिल रहा है बड़ा मिल रहा है ठीक है ना तो डेफिनेटली मैं कौनसी चेन स्लेक्ट करूँगा 247 ट्राइब मिठाइल ऑक्टेन वाली चेन मैं स्लेक्ट करूँगा क्या एक कुश्चन समझा है पक्का चलें आगे नेक्स इसको रफ कर दें भी सबको देखोगे अगला कुश्चन क्या है पढ़ोगे एक बार अगले कुश्चन को बताओ नेक्स कुश्चन क्या दिया आपको बस भाई बाग की बार में देखोगे कि चीपन tampoco फोर मिधाय यह रहा तो क्लोरो हो मिधाइल चैन की दिया देखेंगे तू कॉलो हमके क्या दिया भी फोर मिधाय्ल के मैं तू प्वोर मिधायल और शाथ में दिया पैंटे wrapping में और इसके अरावा क्या compound दिया है फोर्ट टू मिधाइल है फोर्ट लोर टू मिधाइल पैंटेन चलो वह देखते हैं अच्छा पैंटेन में कितने कारवन है बच्छो एक दो तीन चार और ये पहले कुशन के पहले पाट के अकोडिंग मना रहे हैं तू क्लोर सेकेंड कारवन में क्या लगा ठी अगर मैं लोंगा चेन ऐसे स्लेक्ट कर रहा हूं तो मेरा कुछ ऐसा compound बनेगा बाद में इसकी पूरी करेंगे यहां कितना आजएगा एच्ट्री यहां है और यहां कितना होजएगा एच्ट्री इस ठीक है बिल्कुल इसमें कोई गरबड़ता नहीं होगी क्योंकि दोनों सब्स्ट्रेंट को सेम पोजिशन मिली है तो मैं किसको प्राइटी दे रहा हूं अलफाबैटिकल और पर जो पहले आया कितना समझा है इसके भाई में क्या दिया है इसके भाई वाले में दिया है फोर क्लोरो तू मिधायल मतलब सी एच्ट्री यहां पर अब की बार इनों क्यों ठीक है क्यों ठीक है क्योंकि इसमें एलफाबैकल ऑडर वाले रूण को फोलो किया है जबकि सेंगे वाले ने छोड़ो को चार नंबर दे दिया क्या देदिया जबकि क्लोरों को तो छोटा नंबर मिलना चाहिए था तो कि alphabetical order में क्या आ रहा है पहले आ रहे ना तो that is why इसको कौन सा नंबर मिलना चाहिए था तू तो इसका मतलब पहला option क्या होगा आपका correct होगा आप समझाया है के नहीं है चलो next देखेंगा बच्छो अगला example क्यां दिया भाई कि अगा है कि लो भाई कोशन आपका डी पार्ट का बुट को साथ में क्या दिया थ्री आइन और वन थ्री आइन और यहां पर वन ओल लगाया इसका structure रोग करेंगे एक दो तीन और यह कितने होगे चार ठीक है ना तो गरबड में आ गया पहले कारण में क्या लगाया ओच यह वान टू और यह थार्ड तो थ्री है तो ट्राई आपका अलकाइन केस हो गया ठीक है आइन के लि दो आएंगे इसके साथ कितने आएंगे दो आएंगे एक दो तो है यह है तो यह दो है इसके साथ आएगा कोई नहीं आएगा इसका दूसरा भाई क्या है बुट फोर और वन आई इसके साथ बिलकुल आएगा नेक्स कुछ में देखिए बच्छो बुट यह तो साफ ही पता लग रहा है को गलत है तो ऑल और यह वन आएंटे को बच्छो नाम देखते ही क्लियर हो रहा है कि यह गलत क्यों है देखो जब पहले हमें वर्ड रूट छांटना होता है वर्ड सफisz और और जहां है सॉइन्टरिंटरी शफीकश तो पहले कि इसको वाना चाहिए था आइन को बाद में किसको आना चाहिए था जब और पर से यहां पर आई अपरर हो एह यहां ऑनकी नंबर हमें छोटा Nikki बोलने में आयन पहले आना चाहिए था लिखने में आइन पहले आना चाहिए था और ओल क्या था बाद में आता है अगर काउंटिंग में स्टार्ट करों काउंटिंग भी और वाले से मेरे को स्टार्ट करनी चाहिए थी देखते हैं इसका दो तीन और यह कितने होगे चार तो इसने यहां पर ट्रिपल मोल लगाया और फोर्द पर ओच लगा दिए देखो इसने प्राइट्री इस कार्वन को देथी जब कि मिलने किसको चाहिए थी इसको मिलने चाहिए थी बताओ क्या यह क्लियर है समझाया आगे करें आगे चले चलो बहुत मजा रहा है चलो अगला कुशन देखते हैं कि टाइम कितना हो गया हां हम फिल कभी लगा